बिहार में रोजगार के लिए manish kashyap ने एक बड़ा कदम उठा लिया है।
हर राज्य में, ज्यादातर राज्य में पेंशन कम से कम एक हजार मिलता और हरियाणा में पेंशन छह हजार रुपया होखो एकर लड़ाई हो रहल बा आपकी दाव चुनाव में, और तीन हजार रुपया पेंशन हरियाणा में मिलता।
हाँ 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 हाँ।
तो हमर पासवान चाचा के चार सौ रुपया काहे मिलता खाली?
अपने अपने
इनकरो मिले के चाहिए कि ना?
वाह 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 मनीष बाबू, गजब गजब। मतलब किस तरीके से ये इंसान मूर्ख बना रहा है लोगों को, जरा देखिए। ये सरकार से सवाल कर रहा है। वाह, अरे किसको मूर्ख बना रहे हैं मनीष बाबू, किसको मूर्ख बना रहे हैं आप? सवाल किससे कर रहे हैं कि वृद्धा पेंशन बढ़ना चाहिए, चार सौ रुपया क्यों मिलता है? अरे आप तो आप ही का ना सरकार है जी, आप ही ना नेता है भाजपा के, तो आप सवाल किससे कर रहे हैं कि चार सौ रुपया से जो है तीन गुना बढ़ना चाहिए? किससे सवाल कर रहे हैं गुरुजी, मनीष बाबू? चलिए दोस्तों, आज आपके जो नए के नेताजी है इनको अच्छे से जो है धुलाई किया जाए। किस तरीके से ये भले भाले लोगों को मूर्ख बनाते हैं, जरा देखिए। सबसे पहले पूरा वीडियो क्लिप देखिए, पहले देखिए ये।
खरीद पैसा।
होरिल पासवान नाम है चाचा।
हाँ।
ये दिव्यांग वाला पेंशन मिलता है कि नहीं?
चार सौ रुपये दो तो कथी तो कथी होई?
चार सौ रुपया
नून बा तेल बा, तेल क्या वो तो कथी होई?
नून बना तेल बा। तो हर राज्य में, ज्यादातर राज्य में पेंशन कम से कम एक हजार मिलता और हरियाणा में पेंशन छह हजार रुपया होखो एकर लड़ाई हो रहल बा आपकी दाव चुनाव में, और तीन हजार रुपया पेंशन हरियाणा में मिलता।
पापा लगा होते ना। हाँ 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 हाँ।
तो हमर पासवान चाचा के चार सौ रुपया काहे मिलता खाली?
अपने अपने
इनकरो मिले के चाहिए कि ना? और तीन हजार नहीं मिल सकत तो कम से कम पंद्रह सौ तो मिले के चाहिए।
हाँ हाँ हाँ।
सही बात है कि नहीं चाचा? यही चीज बाटे। तो हम सरकार से कहे के चाहतानी कि कम से कम बिहार में जितना भी बुजुर्ग लोग बाटे और दिव्यांग लोग बा, उ लोग के पेंशन तत्काल प्रभाव से तीन गुना कर दिहल जाओ, कम से कम, कम से कम।
अच्छा अपने नजर। हाँ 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 हाँ, कम से कम।
और हमर तो मांग ई बा कि हरियाणा में जितना पेंशन दिव्यांग के मिलेला और बुजुर्ग के मिलेला वृद्धा पेंशन, उतना पेंशन देहल जाओ बिहार में भी।
हाँ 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 हाँ। हमार गोड़ हाथ बा कमा के और पाँच किलो चावल देवल।
हम्म
बताइए कि कितना मूर्ख बना रहा है लोगों को। मतलब सरकार इसी का है, भाजपा का नेता है ये, और भाजपा की सरकार है हमारे केंद्र में भी और बिहार में भी, और ये सवाल कर रहा है। कितना मूर्ख बना रहा है लोगों को ना। अभी चलिए सबसे बड़का एगो पोल खोलते हैं। मनीष बाबू, आज आपका अच्छे से धुलाई करेंगे हम। दोस्तों अब ये वीडियो क्लिप भी हम आपको दिखाने जा रहे हैं, पहले ये देखिए।
चाचा दारुआ पी के ना बना रहा था सब पुलवा हो, किधर चले गए? हम भाग गए। चाचा किधर चले गए? अच्छा दारुआ मिलता था ना वहां पे, कहाँ गोदाम में मिला है कि नहीं मिला है? देखिए ग्रामीण के बातों पे सरकार भरोसा नहीं करता है, आप लोगों के बातों पे सरकार भरोसा खाली चुनाव के समय करेगा, वो भी दो महीना, उसके बाद से चुन सरकार भरोसा नहीं करेगा। अब जब इंजीनियर लोग, लेबर लोग जो है ड्राई स्टेट बिहार में दारू पी के पुल बनाएंगे तो पुलवा गिरेगा। और सबसे पहले इंजीनियर को पकड़िए कि इतना बड़ा पुल को बनाने के लिए ये मिक्सचर को कैसे अलाउ किया, इससे जो है नहीं बनाना होता है। तो आइए ना हमरे बिहार में आप पुल गिराएंगे आपके कपार पे। पहले तो कंटा चलता था, अब पुल चल रहा है, पुल गिराया जा रहा है। तो अगली बार से हम यही कहना चाहते हैं बिहार के इंजीनियरों से कि कम से कम बिहार का छवि ना खराब करते हुए सही ढंग से पुल बनाए, वरना पुल गिरेगा तो बिहार के लोग अब भूत झाड़ देंगे।
कितना मूर्ख समझते हो मनीष बाबू तुम यहां के लोगों को? क्या बिहार के लोग मूर्ख है, बेवकूफ है? मतलब कि तुमने सबको कैसे मूर्ख बनाया है। अगर बिहार में सरकार अगर tejaswi yadav की रहेगी, अगर बिहार में महागठबंधन की सरकार रहेगी, तो उस समय कोई अगर पुल गिरता है तो सरकार दोषी है, और अभी पुल गिर रहा है तो भ्रष्ट इंजीनियर, भ्रष्ट इंजीनियर, इंजीनियर दोषी है, इंजीनियर दोषी है। मतलब कहना क्या चाहते हो कि तुम्हारे जो बीजेपी के नेता लोग हैं वो लोग दोषी नहीं हैं? कितना मूर्ख बना रहा है भाई ये manish kashyap, कितना मूर्ख बना रहा है लोगों को। अरे अभी भी तो तुम बोल सकते हो ना मेरे भाई कि जो पुल गिर रहा है वो सरकार गिरवा रही है, तो नहीं बोल रहे हो कि भ्रष्ट इंजीनियर, भ्रष्ट इंजीनियर, भ्रष्ट इंजीनियर। मूर्ख समझ लिए हो लोगों को ना।
दोस्तों, ये जो बातें मैंने बोली, ये सारी बातें आपको पता है कौन बोलता है। ये सारी बातें अभी आप लोग भी एकदम शौक हो गए होंगे कि अरे bittu singh manish kashyap का समर्थक है, manish kashyap के बारे में कभी ऐसे बोला नहीं, आज तुम तरह करके क्यों बोल रहा है manish kashyap के बारे में। दोस्तों, सबसे पहले तो मैं माफी चाहूंगा मनीष भैया से अपने शब्दों के लिए, क्योंकि मैं मनीष भैया की बहुत इज्जत करता हूं। तुम शब्द से मैंने बोला। दरअसल ये जो शब्द या फिर जो मैंने अभी बातें कही हैं, ये सारी जो बातें हैं मैं नहीं बल्कि हमारे प्यारे दुलारे एक हमारे मुखिया जी हैं माननीय विपिन यादव जी, ये एकदम उन्हीं का ये भाषा रहता है। जैसे हम जितना बात बोले ये सारा बात ये सब मुखिया जी का है। ऐसे ही वीडियो बनाते हैं कि मूर्ख किसको बनाते हो तुम, मतलब मतलब बेवकूफ बना रहे हो भले लोगों को, तुम्हारा सरकार है, तुम सरकार से सवाल कर रहे हो जबकि तुमको जवाब देना चाहिए। बिहार में पेंशन जो है चार सौ रुपये मिल रहा है लोगों को, तो तुमको जवाब देना चाहिए कि क्यों दे रहे हो, तो तुम सवालें कर रहे हो। तो ये जो है सारा बात जो हम बोले हैं, ये सारा का सारा बात विपिन यादव मुखिया जी का है। अब जरा हम उनको जवाब दे दें, क्योंकि जो बात हम बोले हैं ये सारा बात मुखिया जी आकर भी आप लोगों को बोलेंगे, क्योंकि जैसे ही देखेंगे कि manish kashyap वीडियो डाले हैं, हाँ अगर उन देखे तो, नहीं देखे तो कोई बात नहीं, अगर मुखिया जी देख लिया कि manish kashyap ऐसे ऐसे बोला है, जो जो बात हम बोले हैं, जो जो दो को वीडियो आपको दिखाए हैं, ये दोनों वीडियो पर मुखिया जी आके ऐसा ही लंबा चौड़ा भाषण देंगे जैसा हम अभी दिए थे आपको। तो चलिए जवाब दे देते हैं मुखिया जी को, और उसके बाद आप लोगों को एक बहुत बड़ी खबर देंगे कि बिहार में रोजगार के लिए manish kashyap ने एक बड़ा कदम उठा लिया है। जी हां दोस्तों, manish kashyap ने बिहार में रोजगार के लिए बहुत बड़ा कदम उठाया है, वो भी मैं बताऊंगा, पूरी वीडियो अंत तक देखिएगा। सबसे पहली बात कि manish kashyap तो सरकार में है, तो आखिर वो सवाल सरकार से क्यों कर रहा है, उसको तो जवाब देना चाहिए ना। तो देखिए मेरे विपिन यादव मुखिया जी, manish kashyap अभी कैबिनेट में मंत्री नहीं है और ना ही manish kashyap जो है वो विधानसभा में बैठते हैं और ना ही लोकसभा में बैठते हैं। तो वो यहां की जो समस्या है उस समस्याओं को वहां जाके नहीं उठा सकते हैं। कहां उठा सकते हैं? सोशल मीडिया पर। जब लोगों के परिवारजनों से मिलते हैं, जब जहां जरूरतमंदों से वो manish kashyap मिलते हैं, तो वहां पर जो उनकी समस्या होती है वो हर आदमी के समस्या ले लेके जाके तो विधानसभा में नहीं बोलेंगे, चाहे लोकसभा में तो नहीं बोलेंगे, चाहे वो समस्या को ले लेके जाके तो सम्राट चौधरी जी को नहीं कहेंगे, मोदी जी को तो नहीं कहेंगे, मनोज तिवारी भैया को तो नहीं कहेंगे, बल्कि उस समस्या का एक वीडियो बनाएंगे और वीडियो बना के सोशल मीडिया पर डाल देंगे।
ताकि वो सारा वीडियो जो है वो सभी लोग देखें। इसलिए manish kashyap उन लोगों से मिलते हैं तो सरकार से सवाल ही करते हैं। अब खाली सवाल करेगा, जवाब नहीं देगा तो देगा, जहां जरूरत पड़ेगा वहां जवाबों देगा। अब आगे पूरा देखिएगा वीडियो, अंत में बताएंगे कैसे वो जो वादा किए थे बिहार के लोगों से वो वादा भी पूरा कर रहे हैं। चलिए वो आगे है। अब बात करते हैं कि बिहार में जो पुल गिर रहा है, तो जब tejaswi yadav जी की सरकार थी, जब महागठबंधन की सरकार थी तो सरकार दोषी, और जब बीजेपी का सरकार है तो इंजीनियर दोषी। तब manish kashyap ऐसा दोहरा चरित्र का नहीं है। चाहे बीजेपी की सरकार रही हो चाहे महागठबंधन की सरकार रही हो, manish kashyap हमेशा से इंजीनियर को ही दोषी ठहराए हैं। उनका पूरा वीडियो उठा के देख लीजिए, कभी भी किसी सरकार को नहीं बोलते हैं, सिर्फ और सिर्फ इंजीनियर को बोलते हैं, क्योंकि पुल बनाने का काम इंजीनियर का होता है, सरकार का नहीं। अब मुखिया जी को वीडियो में बोले हैं कि मंत्री जी लोग तो पचास से साठ परसेंट लोग खा ही जाते हैं कमीशन पुले में, तो कहां से इंजीनियर सही पुल बनाएगा? तो इंजीनियर ना बनाए, कह देगा इंजीनियर कि हम इतना पैसा में पुल नहीं बनाएंगे, कहला बनाता है। पचास से साठ परसेंट मंत्री जी को दे देता है, बाकी जो पचास परसेंट चालीस परसेंट बच जाता है उसमें भी तो खा जाता है इंजीनियर, और उसका जो बचल खुचल उसे बनाता है। तो इंजीनियर अगर बड़े ईमानदार है तो ना बनाए। और manish kashyap इंजीनियर को रेलता है, चाहे पहले चाहे आज, क्योंकि बनाने का काम इंजीनियर का है, सरकार का नहीं। सरकार का काम है योजना पास करवाना, उस पर कार्रवाई करना अगर गलत हुआ तो। अब दोस्तों manish kashyap ने वादा किया था कि बिहार में वो रोजगार देंगे, चाहे वो लड़के दे, मतलब चुनाव लड़े जीते तब दे, या चुनाव नहीं भी लड़ेंगे तो भी। अब manish kashyap चुनाव नहीं लड़े, बीजेपी में शामिल हो गए, तो जैसा उन्होंने कहा था कि हम बीजेपी में शामिल हो गए तो हम और अच्छे तरीके से काम करेंगे, तो manish kashyap और अच्छे तरीके से काम करने लगे हैं। आपके मोबाइल के स्क्रीन पर दिख रहा होगा एक स्क्रीनशॉट, इसको अच्छे से देखिए और पढ़िए। ये आपको समझ आ रहा है क्या है? इस पे कुछ लिखा हुआ है, हम पढ़ के सुनाते हैं, रुकिए। माननीय गन्ना उद्योग मंत्री कृष्ण नंदन पासवान जी से मिलकर आज बिहार में ग्यारह बंद पड़े चीनी मिल को चालू करने के लिए ज्ञापन दिया। ज्ञापन दिया मतलब कि चालू करवाइए। यह है हमारे गन्ना उद्योग मंत्री, गन्ना उद्योग मंत्री कृष्ण नंदन पासवान जी। उम्मीद है राज्य तथा केंद्र सरकार के आपस में समन्वय बिठाकर दो हज़ार पच्चीस विधानसभा चुनाव से पहले कुछ चीनी मिल चालू कर देंगे। चीनी मिल चालू करने के लिए manish kashyap बोले थे, देखिए लग गए। बीजेपी में शामिल होने से कितना फायदा हुआ, अब उनका बात सुना जाएगा। चीनी मिल चालू होने से बिहार के किसानों के निर्भरता नगदी फसल गन्ना पर बढ़ेगा और बिहार के युवाओं को साथ ही साथ रोजगार मिलेगा। देखिए किस तरीके से सोच रखते हैं manish kashyap.
मुखिया जी, जहां जरूरत है manish kashyap को सरकार से सवाल करने का नहीं जवाब देने का, तो जाके सरकार से मिलकर लोगों को जवाब भी दे रहे हैं। देखिए, लेकिन आपका काम है सिर्फ और सिर्फ उनकी कमियां दिखाना। खैर, आपका काम जो है आप दिखाते रहिए, लेकिन manish kashyap अपना काम बखूबी कर रहे हैं। दोस्तों, बिहार में बहुत ज़्यादा क्राइम हो गया है, बहुत ज़्यादा मर्डर हत्याएं हो रही है। इसको लेकर कल मेरी एक वीडियो आएगी मिस्टर बिट्टू चैनल पर, जरूर उस चैनल पर जाकर देखिएगा। उम्मीद है कि आपसे प्यार मिलेगा। इस वीडियो के लिए इतना ही, प्यार दुलार देते रहिएगा। मेरा नाम bittu singh है, आप इस वीडियो को the Bittu Singh पर देख रहे थे। जय श्री राम, हर हर महादेव, जय बिहार, जय हिंद।